साल 2017 में घाटा बिलोद में हुए गोली कांड मामले में कॉंग्रेस की पूर्विजला अध्यक्ष बाल मुकुंद सिंग गौतम और परिवार के अन्यस सदस्यों को इंदोर जला कोटने हत्या के प्यास में सास साल की सजा सुनाई है जिसको लेकर राजनेतिक प्रतिक्रिया भी सामने आने लगी है जहाधार भाजपा जिला अध्यक्ष मनो सोमानी ने बाल मुकुंद सिंग गौतम को हुई सजा के निर्णय को अच्छा बताया है गाटा बिलोद में हुए गोली कांड मामले में कॉंग्रेस की पूर्विजला अध्यक्ष बाल मुकुंद सिंग गौतम को हुई सजा के बाद अब सियासत का सलसला रफ्तार पकड़ रहा है जाधार भाजपा जला अध्यक्ष मनोस सोमानी न कहा कि कौट जो भी निर्णय दिया है अच्छा दिया है साथी पूर्व üst बाल मुकुंद सिंग पर भी भाजपा जला अध्यक्ष मनोस सोमानी निशाना साधा है पार्मुकुंजी गोतम और उनके परिवार के अन्य पास सदस्चों के नियायले ने 307 के अंदर 7 साल की जेल सुनाई है, अब ये नियायले प्रक्रिया का काम है, ये विगत 7 वर्ष पुरानी घटना है, और उसके अंदर जो नियायले या, नियायदीश ने जो करा है, वो नि नहीं दिया है, जो नहीं दिया, अच्छा दिया है, और उन्होंने कुछ इसक किया है, तो उनको सजा मिलनी चाहिए, और उनको लगता है, ये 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 लिवेस्टा है, आगे जाके रित लगाए, अब धीगवजेश सिंग क्या-क्या बोलते हैं, आपको सब पता है, वो कुल मिलाकर देखा जाए तो साल 2017 में घळटा बिल्लोद में हुए गोली कांड मामले में कॉंग्रेस के पूर्व जला अध्यक्ष बाल मुकंद सिंग गौतम और परिवार के अन्य सदस्यों को इंदौर जला कोट ने हत्या के प्रियास में 7 साल की सजा सुनाई है जिसको लेकर राजनेतिक प्रतिक्रिया भी सामने आने लगी है जहां धा भाजपा जला अध्यक्ष मनोस सोमानी नबाल मुकंद सिंग गौतम को हुई सजा के निर्णाई को अच्छा बताया है वीवरो रिपोर्ट आमपी न्यूस धार